Hello viewers, welcome to Ramanvi.
आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही delicious recipe. ये बहुत ही कॉमन और फेमस है। ये है kadai paneer. जिन्हें पनीर पसंद है तब तो ये रेसिपी उनकी फेवरेट होने वाली है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो ये सबसे पहले मैंने दो सौ ग्राम पनीर लिए हैं और उसके छोटे छोटे पीस बना लिए। और फिर अब इसमें डालेंगे सोया सॉस हाफ चम्मच, ज़्यादा नहीं डालें नहीं तो फ्लेवर चेंज हो जाएगा। लाल मिर्च पाउडर वो भी एकदम थोड़ा सा, और इसी के साथ इसमें डाल देंगे नींबू का रस, ज़्यादा ये भी नहीं डालें नहीं तो खट्टा हो जाएगा। और फिर इसी के साथ हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है अगर आप ऐसे ही डाल करके तब पनीर को फ्राई करेंगे। इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप पनीर को ऐसे ही प्लेन भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें थोड़ा मसाला इसलिए ऐड कर देती हूँ ताकि इसकी फ्लेवर अच्छी आएगी। अब इसे रख देंगे मैरिनेट होने के लिए दस से पंद्रह मिनट तक। एक पैन गरम कर लेंगे और उसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल और फिर कुछ खड़े मसाले को हम भून लेंगे, जैसे दो तेज़पत्ते, थोड़ा सा साबुत धनिया और फिर दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, इलायची, इन सब को डाल देंगे इसमें। और फिर थोड़ा सा जीरा, इसे भी रख करके अच्छे से मिक्स करते हुए इसे हम थोड़ी देर के लिए भुनेंगे। जैसे ही सूखे खड़े मसाले चटकने लगेंगे, जो हमने एक मीडियम साइज का प्याज काट रखा है उसे भी डाल देंगे और इसे भी दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। अब डालेंगे दो मीडियम साइज के टमाटर काटे हुए, इसे भी ऐसे ही चलाते हुए हम दो मिनट तक पका लेंगे। इसे दो मिनट पकने के बाद अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया है और हरी मिर्च को काट लिया है। इसे डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। टमाटर को सॉफ्ट होने देंगे। फिर दो मिनट के बाद इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं डालें, और लाल मिर्च पाउडर भी अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। इसमें मैं कम डालूंगी ताकि इसमें हरी मिर्च डाली हुई है। और फिर नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे ताकि इससे कलर जो है बहुत अच्छी आती है।
और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और ढककर पकाएंगे पाँच मिनट के लिए। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाने चाहिए ताकि इसकी ग्रेवी अच्छी बने। और अब पाँच मिनट के बाद इसे हम खोलकर देखेंगे। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, मिक्सचर रेडी है। तो इसलिए अब गैस को कर देंगे ऑफ और इसे ठंडा होने देंगे। अब ये ठंडा हो चुका है और अब हम इसकी बना लेंगे एक मिक्सचर। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर बन के रेडी हो चुका। अब ले लेंगे एक कढ़ाई और उसमें सरसों तेल थोड़ा गरम कर लेंगे। गरम होने के बाद उसमें जो हमने शिमला मिर्च चकोर काट रखा है उसे भी कर लेंगे फ्राई। इसे बस थोड़ा सा फ्राई करेंगे ताकि इसका कच्चापन चला जाए। और इसके साथ साथ थोड़ा सा प्याज जो पहले से ही हमने काट रखा है उसे भी कर लेंगे फ्राई, क्योंकि ऐसे फ्राई करने के बाद इसकी टेस्ट काफ़ी बढ़ जाती है और इसलिए हमारे kadai paneer का फ्लेवर भी काफ़ी बढ़ जाएगा। और फिर इसी पैन में जो हमने पनीर मैरिनेट किया है उसे भी फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए हमारा पनीर फ्राई हो चुका है। इसे बिल्कुल लाइट फ्राई करना है, डीप फ्राई नहीं करें। और फिर सेम कढ़ाई में जो हमने ये मिक्सचर रेडी किया है उसे डाल देंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक के पाँच मिनट के लिए इसे पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद इसे खोल करके देखेंगे। देखिए ये तेल सेपरेट होना स्टार्ट हो चुका है, हमारा मसाला पक रहा है। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कसूरी मेथी, एकदम थोड़ा सा डालें, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो ही इसे डालें। अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश कुकिंग क्रीम, जो कि बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये हम Resturant Style में बना रहे हैं तो इसलिए इसका इसमें फ्लेवर लाना बहुत ज़रूरी है। और इसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा भी होता है, टेस्ट दुगना हो जाता है, तो इसलिए आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। इस कुकिंग क्रीम को आप मार्केट से भी ला सकते हैं या अपने घर में ही बड़े आसानी से बना सकते हैं। वीडियो के एंड में मैं आपको ये कुकिंग क्रीम घर पे कैसे बनाते हैं ये दिखाऊंगी। अब इसे हम ढक करके फिर से दो मिनट के लिए पकाएंगे।
ये देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं, इसलिए अब हम इसमें ऐड कर देंगे फ्राई की हुई प्याज और शिमला मिर्च, कैप्सिकम। और प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करें, बिल्कुल लाइटली फ्राई होना चाहिए। यही kadai paneer के टेस्ट को बढ़ा देता है। ये मैं Resturant Style में बना रही हूँ kadai paneer, इसलिए मैंने प्याज और कैप्सिकम को फ्राई कर लिया है। लेकिन अगर हम नॉर्मली बनाते तो इसमें प्याज और शिमला मिर्च दोनों में से किसी को भी फ्राई नहीं करते, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अननेसेसरी हमें अपने डाइट में कैलोरी नहीं बढ़ानी चाहिए। और इसमें मसाले भी ज़्यादा नहीं डाले। आप जब भी कोई भी सब्जी बनाएं, अगर मसाले बहुत ज़्यादा डालेंगे तो उसका टेस्ट ख़राब हो सकता है। तो कम से कम मसाले और कम से कम प्याज, टमाटर और तेल में सब्जी पकाएं। तो ये देखिए हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने पनीर को फ्राई करके रखा है और इसे मिक्स करते हुए बहुत कम समय के लिए हम इसे पकाएंगे ताकि हमारी पनीर जो है वो ज़्यादा सॉफ्ट ना हो जाए। तो ये देखिए हमारा kadai paneer पक के बिल्कुल रेडी है। ये kadai paneer की बहुत ही आसान रेसिपी है, इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और इसे रोटी, पराठे या नान के साथ सर्व करें। बहुत ही delicious recipe है, इसका जायका बहुत ही टेस्टी होता है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और ये इजी और सिंपल रेसिपी अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ ही साथ मेरे को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि कुकिंग क्रीम घर पे कैसे बनाएं। सबसे पहले एक बाउल ले लेंगे और उसमें डाल देंगे दूध की छाली, जो हम घर में निकाल सकते हैं। जो दूध होता है उससे हम छाली निकाल लेंगे और उसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे मिक्स करने में आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, पाँच से दस मिनट लगेंगे। इसे अच्छे से धीरे धीरे मिक्स करते जाएंगे। ये बीच में बार बार चला आता है तो उसे धीरे से फिर से निकाल लेंगे और फिर से मिक्स करेंगे। ऐसे ही मिक्स करते जाएंगे। और अब इसमें डाल लेंगे थोड़ा सा पानी और फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और जैसे ही ये घोल हमारा अगर गाढ़ तो फिर इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। ऐसे ही इसे फिर से धीरे धीरे मिक्स करेंगे। देखिए हमारा कुकिंग क्रीम रेडी है, जिसे आप आसानी से घर में बना सकते हैं, आपको मार्केट से नहीं लाना पड़ेगा। और ये हेल्थ के लिए भी सही होगा, इसमें कोई केमिकल मिक्स नहीं हुआ है। तो कैसी लगी ये हमारी आज की वीडियो, हमें कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। I hope आप जब ये बनाएंगे तो बहुत ही डिलीशियस बनकर आए।